ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको शिव महापुराण की कथा का श्रवण करा रहा हूँ। आप सभी भक्तजन इस कथा को श्रद्धा पूर्वक मन लगाकर सुने। भगवान शिव जी आप सभी की मनोकामना पूर्ण करेंगे और आप सभी के कष्टों को हर लेंगे। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, मैं विष्णु तथा अन्य सभी देवता रति को साथ लेकर शिव जी की शरण में गए और उन्हें प्रणाम करके इस प्रकार स्तुति करने लगे, हे प्रभु, हम सब लोग शोक रूपी समुद्र में डूब रहे हैं, अतः आप हमारा उद्धार करने की कृपा करें। हमारी प्रार्थना को सुनकर शिवजी ने प्रकट होकर दर्शन दिया। उस समय वे परमहंसों के समान स्वरूप धारण किए हुए थे। उनके उस सुंदर रूप को देखकर हम सबको अत्यंत प्रसन्नता हुई। तब हमने अलग अलग खड़े होकर शिवजी की प्रार्थना की। शिवजी ने प्रसन्न होकर हम सबको संबोधित करते हुए कहा, हे देवताओं, तुम सबने जो हमारी स्तुति की है उससे हम अत्यंत प्रसन्न हुए हैं। जो मनुष्य इस स्तुति को पढ़ेगा उस पर हम सदैव कृपा किया करेंगे। अब तुम जो चाहो वह हमसे मांग लो। हे प्रभु, आप हमारे मन की इच्छा को भली भांति जानते हैं, हम स्वयं आपसे क्या कहें। हे नारद, यह सुनकर शिवजी ने हंसते हुए कहा, हे देवताओं, हमें ब्रह्मा के साप को सत्य करने के लिए ही कामदेव को भस्म किया है। अब हम तुम्हें यह वरदान देते हैं कि आज से कामदेव शरीर रहित होकर अतनु के नाम से संसार में प्रसिद्ध होगा और उसकी उत्पत्ति मन के द्वारा हुआ करेगी। उचित समय आने पर हम रति को उसका स्वरूप भी दिखा देंगे। तब वह हमारे पास इसी कैलाश पर्वत पर निवास किया करेगा। जब द्वापर युग में विष्णु का अवतार कृष्ण के रूप में होगा, तब कामदेव कृष्ण के पुत्र के रूप में जन्म लेगा। उस समय वह रति को पुनः प्राप्त कर लेगा। अब रति को उचित है कि वह उस समय के आने तक इंद्र के यहाँ जाकर रहे और अपने मन में किसी प्रकार का दुख न माने। वह बिना कोई परिश्रम किए अपने पति को पुनः प्राप्त कर लेगी। जब रुक्मिणी के गर्भ से पुत्र के रूप में कामदेव की उत्पत्ति होगी, उस समय इंद्र उसे उठा ले जाएंगे और समुद्र में डाल देंगे। वहां समुद्र में एक मछली को एक केवट अपने जाल में फंसा लेगा और उसे संबर नामक एक असुर की भेंट कर देगा। जिस समय मछली का पेट फाड़ा जाएगा, उस समय कामदेव, जिसका नाम उस समय प्रद्युमन प्रसिद्ध होगा, प्रकट होकर रति के पास गुप्त रूप से रहेगा। तदुपरांत वह बालक उस असुर को मारकर यहाँ चला आएगा। इतना कहकर शिवजी सबके देखते देखते अंतर्ध्यान हो गई। फिर देवताओं ने भी रति को इंद्र के साथ कर दिया और अपने अपने स्थान को चले गए। हे नारद, कामदेव का चरित्र तुमसे कहा, अब तुम गिरजा का वृत्तांत सुनो। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, जिस समय गिरजा ने कामदेव को जलते हुए देखा, उस समय वे भयभीत हो वहां से भागकर अपने घर जा पहुंची। इस दशा को देखकर माता पिता शीघ्र ही गिरजा के समीप आ पहुंचे। उस समय हिमाचल के संपूर्ण नगर में भी खलबली मच गई। जब गिरजा को कुछ चेतना प्राप्त हुई तब उनकी माता ने इस प्रकार पूछा, हे पुत्री, तुम्हें इस प्रकार किसने भयभीत किया है जो तू लंबी लंबी सांसें ले रही है? तब गिरजा ने जो कुछ दृश्य देखा था वह सब विस्तार पूर्वक कह सुनाया। उसे सुनकर माता पिता ने गिरजा को बहुत सांत्वना दी। हे नारद, कुछ समय बाद तुम गिरजा के समीप पहुंचे। तब गिरजा ने अत्यंत लज्जित होकर तुमसे यह कहा कि आप मुझे ऐसा उपाय बताने की कृपा करें जिससे मुझे शिवजी की प्राप्ति हो। यह सुनकर तुमने उत्तर दिया, हे गिरजे, शिवजी केवल तपस्या के वशीभूत रहते हैं। यदि तुम उन्हें अपने पति रूप में प्राप्त करना चाहती हो तो वन में जाकर कठिन तपस्या करो। शिवजी तपस्या के वशीभूत होकर सब लोगों का पालन करते हैं और उसी के बल पर सबका संहार भी करते हैं। तपस्या के बल पर ही शेषनाग पृथ्वी को अपने मस्तक पर धारण किए रहते हैं और तपस्या के द्वारा ही देवता संपूर्ण वस्तुओं को प्राप्त करते हैं। यह सुनकर गिरजा ने उत्तर दिया, हे मुनिराज, आपका कथन सत्य है, परंतु गुरु के बिना किसी को सच्चे ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती। आप मुझे अपनी शिष्या बनाकर तपस्या की विधि बताइए। ब्रह्मा, विष्णु तथा शिवजी गुरु के बिना शक्तिहीन हो जाते हैं। आप मेरे गुरु बनना स्वीकार करें। हे नारद, यह सुनकर तुमने शिवजी का ध्यान किया और गिरजा को अपनी शिष्या बनाकर पंचाक्षर मंत्र का उपदेश दिया। तदुपरांत तुम वहां से लौटकर मेरे पास आए और गिरजा तुम्हारे उपदेश को पाकर अपने मन में तपस्या करने की दृढ़ इच्छा को ले सखियों सहित अपने पिता हिमाचल के समीप जा पहुंची। उस समय सखियों ने पर्वतराज हिमाचल को संबोधित करते हुए यह कहा, हे राजन, गिरजा अपने मन की अभिलाषा को कहते हुए लजाती है। अस्तु उनकी ओर से हम आपसे यह प्रार्थना करती हैं कि आप गिरजा को तपस्या करने के निमित्त वन में जाने की आज्ञा दें, जिससे वे शिवजी को प्राप्त करने के लिए तप करें। सखियों की यह बात सुनकर हिमाचल अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने इस प्रार्थना को स्वीकार करते हुए गिरजा को तपस्या के निमित्त वन में जाने की आज्ञा दे दी। तदुपरांत गिरजा अपनी सखियों को साथ लेकर अपनी माता के पास पहुंची और उनसे भी यही प्रार्थना की। मैना ने जब इस समाचार को सुना तो उन्हें अत्यंत चिंता हुई। उन्होंने अत्यंत उदास होकर गिरजा से यह कहा, हे पुत्री, तुम घर में ही रहकर तपस्या करो। माता पिता के घर को किसी तीर्थ अथवा देवालय से कम नहीं समझना चाहिए। तुम्हें इस प्रकार कष्ट सहन करना उचित नहीं है। तुम यहीं तपस्या करो।
हे नारद, मैना की बात सुनकर गिरजा ने उत्तर दिया, हे माता, शिवजी केवल तपस्या के ही बस में हैं, अस्तु बिना तपस्या किए कोई फल प्राप्त नहीं हो सकता। संसार में जिसने जो वस्तु पाई है वह सब तपस्या का ही फल है। तपस्या करने से अत्यंत सुख प्राप्त होता है। अस्तु तुम मुझे तपस्या करने से मत रोको। यह सुनकर मैना बोली, हे पुत्री, मेरे सौ पुत्र हैं, परंतु तुम उनमें मुझे सबसे अधिक प्रिय हो। मैं चाहती तो यह हूँ कि तुम मेरी आंखों से दूर मत जाओ और यहीं रहो। तुम जो चाहोगी मैं वही करूँगी, जो मांगोगी वही दूंगी। गिरजा ने कहा, हे माता, जब तक मैं तपस्या नहीं करूंगी तब तक शिवजी मेरे साथ विवाह नहीं करेंगे और तपस्या केवल वन में ही हो सकती है, क्योंकि घर का अहंकार मूर्खता, दुख एवं चिंता को प्रदान करने वाला होता है। यदि घर बैठकर तपस्या हो सकती तो मुनि तथा राजा लोग वन में कभी न जाएं। यह सुनकर मैना ने फिर चिंतित होते हुए कहा, हे गिरजा, वन में सिंह, हाथी आदि अनेक हिंसक जीव घूमते रहते हैं। तुमने उन्हें कभी देखा भी नहीं है, फिर भला तुम उनके बीच किस प्रकार रह सकोगी? गिरजा ने उत्तर दिया, हे माता, बिना कष्ट उठाए संसार में किसी वस्तु अथवा मनोरथ की प्राप्ति नहीं होती। मेरा यह निश्चित मत है कि शिवजी अपने भक्त की घर तथा बाहर सब जगह रक्षा करते हैं। गिरजा के मुख से इन शब्दों को सुनकर मैना ने उसका मन शिवजी की ओर से हटाने के लिए यह बात कही है, गिरजा, शिवजी भांग, धतूरा, विष आदि मादक वस्तुओं का सेवन करते हैं। वे नग्न शरीर, अशुभ वेशधारी तथा दरिद्री हैं। भला यह तो बताओ कि उनकी भक्ति करने से तुम्हें क्या प्राप्त हो सकेगा? हे नारद, माता की यह बात सुनकर गिरजा ने उत्तर दिया, हे माता, ब्रह्मा, विष्णु आदि देवता सम तथा समस्त ऋषि मुनि शिवजी की सेवा करते हैं। वे आदि पुरुष तथा सबके स्वामी हैं। मेरे हृदय में भी अब उन्हीं का निवास हो गया है। वे तीनों गुणों से रहित होते हुए भी अनेक प्रकार के चरित्र करते हैं। अस्तु तुम्हें उनकी निंदा करना उचित नहीं है। अब तुम मुझे आज्ञा दो जिससे मैं वन में जाकर तपस्या करूं। गिरजा के इस प्रकार के निश्चय को देखकर जब मैना ने यह जान लिया कि गिरजा के हृदय में सचमुच ही शिवजी की भक्ति दृढ़ हो गई है, तो उन्होंने अत्यंत प्रसन्न हो इस प्रकार कहा, हे पुत्री, मैंने तुम्हारे निश्चय को देखने के लिए ही जानबूझकर ऐसी बातें कही थीं। सच पूछा जाए तो भगवान शिव सबका मनोरथ पूरा करते हैं। अब तुम प्रसन्नतापूर्वक वन में जाओ और शिव जी की आराधना करो। इस प्रकार माता पिता की आज्ञा पाकर गिरजा भगवान सदाशिव की स्तुति करती हुई तपस्या करने के हेतु वन के लिए चल दी। जिस समय मैना ने उन्हें जाते हुए देखा तो वे मात प्रेम के कारण मूर्छित हो पृथ्वी पर गिर पड़ी। यह देखकर सब कुटुंबियों ने तथा नगरवासियों ने गिरजा को पुनः वन में जाने से रोकना चाहा तथा वन के कष्टों का वर्णन करते हुए यह सलाह दी कि वे घर में ही रहकर तपस्या करें। उन्होंने सब लोगों को संबोधित करते हुए कहा, हे प्रियजनों, आप लोग किसी प्रकार की चिंता ना करें। मैं शीघ्र ही शिवजी का वरदान प्राप्त कर घर लौट आऊंगी। मुझे वन में जाना ही शुभ है, क्योंकि यहाँ रहकर तपस्या नहीं की जा सकती। हे नारद, इस प्रकार मीठे शब्दों में सबको समझाने बुझाने के उपरांत गिरजा ने ब्राह्मणों को प्रणाम किया तथा अपने लौटने के समय तक के लिए उन्हें कालक्षेप करने के निमित्त बहुत कुछ दान देकर प्रसन्न किया। उन्होंने भिखारियों को भी सब वस्तुएं प्रदान की, क्योंकि भिखारियों को भिक्षा देने से शिवजी अधिक प्रसन्न होते हैं। गिरजा ने श्रेष्ठ मुहूर्त में वन के लिए प्रस्थान किया। उस समय सब लोग उन्हें आशीर्वाद देने लगे। देवताओं ने भी जय जयकार करते हुए उनके ऊपर फूलों की वर्षा की तथा दुदुम्बी बजाई। जिस समय गिरजा चली उस समय उनके बाएं अंग फड़कने लगे तथा शुभ शकुन होने लगे, जिनसे यह प्रतीत होता था कि उन्हें शिवजी अवश्य प्राप्त होंगे। यद्यपि गिरजा के वन में जाने के कारण नगर निवासी अत्यंत चिंतित थे, किंतु अशुभ समझकर किसी ने भी अपने नेत्रों से आंसू नहीं बहाए। हिमाचल के नगर का संपूर्ण वैभव मानो लोपसा हो गया और ऐसा प्रतीत होने लगा मानो वह नगर काल रात्रि के समान भयानक हो। नगर निवासी भी साक्षात यमराज जैसे दिखाई पड़ने लगे। वे आपस में ही एक दूसरे को देखकर भयभीत हो जाते थे। नगर के सभी घर शमशान के समान प्रतीत होने लगे और मित्र यमदूत के समान दिखाई पड़ने लगे। नदी और नालों में पानी नहीं रहा, सब प्राणियों का तेज नष्ट हो गया। सब लोग गिरजा के वियोग दुख से दुखी होकर उनकी बाल लीलाओं का स्मरण कर अपना समय ज्यों त्यों कर काटने लगे। हे नारद, तुम इस बात को भली भांति जान लो कि शक्ति के बिना संसार में कोई आनंद नहीं है। शक्ति के प्रकट होने पर ही संसार में आनंद प्रकट होते हैं। वे शक्ति ही अपने चरित्रों द्वारा सब लोगों के दुखों को दूर किया करती है। जिस प्रकार जीव के बिना इंद्रियां, चंद्रमा के बिना रात्रि और जल के बिना मछली प्रसन्न नहीं रहती, उसी प्रकार गिरजा के बिना हिमाचल का नगर भी सूना हो गया। यह दशा देखकर वेदज्ञ मुनि हिमाचल के नगर में पहुंचे। उन्हें देखकर सब लोगों ने उनकी बहुत प्रकार से सेवा की। मुनि ने उन्हें संबोधित करते हुए पूछा, हे हिमाचल, तुम किस शोक में व्याकुल हो? मुनि की बात सुनकर हिमाचल पहले तो दुख की अधिकता के कारण कुछ नहीं बता सके। तदुपरांत धैर्य धरकर बोले, हे प्रभु, मेरी पुत्री शिवजी को प्राप्त करने के निमित्त वन में तपस्या करने के लिए चली गई है। मैं उसी के वियोग दुख से दुखी हूँ। मैना ने भी यह कहा, हे मुनिराज, मेरी पुत्री को कभी उष्ण वायु भी नहीं लगी थी।
परंतु अब वह वन में जाकर न जाने कैसे कैसे दुख उठा रही होगी। जब वह यहाँ घर में सोती थी उस समय उसकी सखियां स्तुति किया करती थीं, परंतु अब मुझे यह संदेह हो रहा है कि कहीं वन में उसे कोई सिंह आदि न खा ले। मेरा जीवन तो उसके जाते ही कठिन हो गया है। हे नारद, हिमाचल तथा मैना के मुख से यह शब्द सुनकर मुनि ने भगवान सदाशिव की माया का बारंबार धन्यवाद देते हुए कहा, हे भगवान सदाशिव, आपकी माया का पार कोई नहीं पा सकता। आप जब जो चाहते हैं वही कर दिखाते हैं। मन ही मन इतना कहकर वे हिमाचल तथा मैना को संबोधित करते हुए बोले, हे पर्वतराज, तुम अपने मन में कुछ चिंता मत करो। तुम्हारी पुत्री आदि शक्ति है, तुम उसकी महिमा को नहीं जानते हो, इसलिए इतने दुखी हो रहे हो। वह अपनी तपस्या के द्वारा तुम सबको आनंद प्रदान करेगी। उसके कारण संसार में तुम्हारा भी बहुत यश फैलेगा। अस्तु, तुम्हें उचित है कि तुम उसके लिए कोई चिंता मत करो और अपने हृदय में शिवजी का ध्यान धरते रहो। इतना कहकर मुनि ने मन ही मन गिरजा को प्रणाम किया। तदुपरांत वे हिमाचल से विदा लेकर चल दिए। उसके वचन सुनकर हिमाचल मैना तथा सब नगर निवासी भी अत्यंत प्रसन्न हुए। सभी ने चिंता करना त्याग दिया और मन ही मन शिवजी का ध्यान धरने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, जब हिमाचल और मैना का दुख दूर हो गया तब उन्होंने शिवजी के चरणों में अपना ध्यान लगा दिया। उधर गिरजा ने भी वन में पहुंचकर अपना स्वरूप ऋषि मुनियों के समान बनाया तथा शिवजी के अतिरिक्त और सबका ध्यान भुला दिया। तदुपरांत वे तपस्या करने के निमित्त श्रृंग तीर्थ को गईं, जो उसी समय से गौरी शिखर नाम से संसार में प्रसिद्ध है। उन्होंने चौसठ वर्षों तक सिर नीचा किए हुए एक ही आसन पर बैठे तपस्या की। वे ग्रीष्म काल में अग्नि में तपती, वर्षा काल में खुले मैदान में रहती और शीतकाल में जल के भीतर बैठकर कठिन तपस्या करती। जब इस प्रकार उग्र तप द्वारा भी उन्हें फल की प्राप्ति नहीं हुई तो उन्होंने एक सहस्त्र वर्षों तक केवल वृक्षों की जड़ तथा पत्ते खाकर और कठिन तपस्या की। तदुपरांत एक वर्ष तक केवल हरी घास और शाक आदि खाई। फिर कुछ समय तक केवल वायु पीकर ही तप करती रहीं। हे नारद, हे नारद, ऐसा उग्र तप करने पर भी जब उनका मनोरथ पूरा न हुआ तब वे हिमाचल पर्वत पर लौट आईं। वहां उन्होंने तीन करोड़ पार्थिव अर्थात शिवलिंग बनाकर उनका पूजन किया। उन्होंने अनेक प्रकार से पुष्प गिन गिन कर उन शिव मूर्तियों पर चढ़ाए तथा दिन रात शिव जी के पूजन, ध्यान तथा स्मरण के अतिरिक्त अन्य किसी बात से अपना संबंध नहीं रखा। वे शिव जी के प्रेम में ऐसी मग्न हुई कि उन्होंने प्राणायाम करके अपने को अपने में ही लीन कर दिया और ब्रह्म रूप में स्थित हो गईं।
उनके इस तपस्या काल में अनेक प्रकार के संकट भी सामने आए। कई बार उन्हें भूत प्रेत की सेना ने चारों ओर से घेर लिया। कई बार सिंह, हाथी, भैंसा, बैल तथा चमगादड़ आदि का स्वरूप धारण करके भूतों ने उन्हें डराया। जो भूत प्रेत गिरजा को डराने के लिए आते थे, उनका स्वरूप ऐसा भयानक था कि उनका वर्णन नहीं किया जा सकता। उनमें से अनेक के केवल एक ही आंख थी। कोई अंधा था, किसी के सहस्त्रों नेत्र थे, कोई नाचता था और कोई दौड़ता था, कोई मार मार शब्द का उच्चारण करता और कोई गिरजा को मारने की चेष्टा करता था। कोई मैना का स्वरूप धारण करके यह कहता है, हे गिरजे, तुम्हारे पिता ने तुम्हारे वियोग में खाना पीना छोड़ दिया है, अब वे मृत्यु को प्राप्त होने ही वाले हैं, अस्तु तुम घर चलकर उनकी रक्षा करो। इस प्रकार भूत प्रेतों ने गिरजा का तप भंग करने के लिए अनेक छल किए, परंतु गिरजा का ध्यान पलवर को भी विचलित न हुआ। वे दूने उत्साह से शिवजी के चरणों में अपना मन लगाए रहीं। तब गिरजा के तेज से भयभीत होकर बहुत से भूत प्रेत भाग गए। जो बचे उनमें से कोई भस्म हो गया तो कोई किसी नदी में डूबकर मर गया। इस प्रकार गिरजा के ध्यान को भंग करने में वे सब के सब असमर्थ रहे। हे नारद, जिस स्थान पर गिरजा तपस्या कर रही थी वह स्थान कैलाश पर्वत के समान सुंदर हो गया। वहां के निवासियों को ऐसा ज्ञान प्राप्त हुआ कि वे संसार की माया को भुलाकर ब्रह्म ज्ञानी हो गए। उस स्थान पर सिंह गायों के साथ खेला करते थे, बिल्ली चूहों से प्यार करती थी। यदि किसी प्राणी को किसी प्रकार का कष्ट होता था तो दूसरा प्राणी उसके दुख को दूर करने ही की स्वयं चेष्टा करने लगता था। उस स्थान पर पारस्परिक बैर विरोध का कहीं नाम भी न रहा। वहां के तालाब, नदी और नाले जल से परिपूर्ण हो बहते रहते थे। सब वृक्षों में अनेक प्रकार के फल फूल दिखाई पड़ते थे। इस प्रकार वहां किसी वस्तु की कोई कमी नहीं रही। गिरजा की तपस्या तीनों लोकों में ऐसी प्रसिद्ध हुई कि उसे देखने के लिए मैं, विष्णु तथा इंद्र आदि उस स्थान पर पहुंचे। हम लोगों ने उन्हें इस प्रकार देखा मानो वे स्वयं सिद्धि रूपा हों। हम सबने उन्हें प्रणाम करते हुए स्तुति की। उस समय इंद्र ने सब देवताओं को संबोधित करते हुए यह कहा, गिरजा का तप सर्वश्रेष्ठ है। तीनों लोकों में किसी भी प्राणी ने ऐसी कठिन तपस्या नहीं की। गिरजा को तथा गिरजा के माता पिता को सहस्त्रों धन्यवाद हैं। हे नारद, इस प्रकार गिरजा की स्तुति प्रशंसा करने के उपरांत हम सब लोग कैलाश पर्वत पर शिवजी के समीप पहुंचे। वह कैलाश पर्वत इतना सुंदर है कि वहां छह ऋतुओं हर समय वर्तमान रहती हैं। वहां कल कल।
निनादिनी गंगा जी की धारा अत्यंत प्रसन्नता प्रदान करती है। वहाँ किसी को भी किसी प्रकार का दुख नहीं है। सब और ऋषि मुनि लोग बैठे हुए भगवान सदाशिव का ध्यान धरते रहते हैं। कहीं पर सिद्ध जन तपस्या करते हैं और कहीं किन्नर गीत गाते हैं। कैलाश के उस आनंद को देखते हुए जब हम लोग शिवजी के समीप पहुँचे तो उन्होंने हमें योग स्थित शरीर किए अपना दर्शन दिया। शिव जी के उस स्वरूप को देख हमें ऐसी प्रसन्नता हुई कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उनके ललाट पर चंद्रमा विराजमान था तथा जटाओं में गंगा जी बह रही थीं। वे अपने मस्तक पर त्रिपुंड लगाए हुए थे तथा कानों में सर्पों के कुंडल पहने थे। शिव जी के उस परम सुंदर स्वरूप को देखकर हम सब लोगों ने पहले तो उन्हें दंडवत प्रणाम किया, तदुपरांत बहुत प्रकार से स्तुति एवं प्रशंसा की। बोलो शिव महापुराण की जय, बोलो शिव शंकर भगवान की जय।